तो आज हम बनाएंगे एक परफेक्ट मेजरमेंट के साथ सूजी का हलवा अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन की घंटी भी ज़रूर प्रेस कीजिए तो यह हलवा बनानी के लिए मैंने सबसे पहले लिए सूजी ुझा आप कोई भी लेसकते हैं यह चीनी तो ओड़ी हल्वा बनाने की पूरी सामगरी तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं हल्वा सबसे पहले मैंने कढ़ाई में एक चम्मस देशी घी डाल कर इसमें मैं काजु को थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी और उसी में अपने कत्रे वे बदाम भी डाल दूँगी दोनों को एक साथ हम अच्छा सुनहरा होने तक फ्राई कर लेंगे फ्राई के वे ड्राई फ्रूट्स का टेस्ट हल्वे में बहुत ही अच्छा आता है वो बहुत ही क्रंची लगते हैं खाते समय फ्रेंड्स हम बहुत बार हल्वा बनाते हैं तो कभी-कभी ऐसा होता है कि हल्वा हमारा बहुत जादा चिप-चिपा बन जाता है और कभी-कभी ऐसा होता है कि बहुत अच्छे से सूजी नहीं भुन पाती है तो भी हल्वा अच्छा नहीं बनता है और हल्वा एक ऐसी आज हम एकदम पर्फेक्ट मेजरमेंट के साथ बनाएंगे काजू और मेरे बदाम भून चुके हैं तो अब उसी तेल उसी कढ़ाई में मैं एक चम्मस घी डालकर किश्मिश को भी अच्छे से भून लूगी किश्मिश को तेल में डालने या घी में फ्राई करने से वह एकद डालूंगी हलवा देसी घी में ही बहुत टेस्टी लगता है अगर हम उसको देसी घी में बनाएं तो जादा अच्छा है वैसे आपकी मर्जियों तो आप उसको वनस्वती में भी बना सकते हैं बस इसमें अब हम सूजी डालके भून लेंगे अगर हमने एक कटोरी सूजी लिए तो इसमें हमको एक चुथाई कटोरी देसी घी लगेगा ही लगेगा उतना हमको घी उसमें चाहिए चाहिए तो यह देखिए सूजी को हम लो फ्लेम पर एकदम अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे सूजी कच्छी नहीं होनी चाहिए नहीं तो हलवे में टेस्ट अच्छा नहीं आता है यह देखिए यह इस तरह की एकदम सुनहरे टाइप की सूजी होनी चाहिए अब यह एकदम अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुकी है सूजी हलवा पनाने के लिए हम कोई भी ले सकते हैं चाहें मोटी चाहें पतली बस मेजर्मेंट ठीक होना चाहिए अब उसी कटोरी से मैंने तीन कटोरी पानी को गुनगुना करके रखा था यह मैंने तीन कटोरी पानी इसमें डाला है जिस कटोरी से मैंने सूजी ली थी और एक कटोरी से थोड़ी कम चीनी है क्योंकि ये चीनी थोड़ी सी मोटी है इसलिए मैंने कम ली है अगर आपकी चीनी थोड़ी पतली है तो आप बराबर करके भी ले सकते हैं या अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा भग कम जादा भी कर सकते हैं। उसी में मैंने अपने सारे फ्राई की वे ड्राइ फूर्ट्स डाल दिये हैं। इसमें मैं अभी नार्यल कटावा नहीं डालूंगी। थोड़ा सा ही डालूंगी बाद में थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए भी रखूंगी। और इसको हम हिलाते वे अच्छे से चलाते वे इसको हम पकाएंगे। यह देखिए क्योंकि इसमें हमने थोड़ा गरम पानी डाला है तो इसलिए इसमें जल्दी बॉइल आ जाएगा। तो इसमें अब मैं दो पिंच फूड कलर डालूंगी यह यलो कलर है जिससे की हलवे का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। अगर जैसे की कभी बाइचांस सूजी थोड़ी बहुत कम भी भूनती है तो उससे भी वह सफेज सफेज देखने से अच्छा नहीं लगता ना तो यह कलर डालने से इसका हलवे का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। इसलिए इसमें मैंने दो पिंच कलर डाला है फूट कलर यह ऑप्शनल है आप चाहें तो डाले चाहें तो ना भी डाले यह देखिए कितना अच्छा हलवा बनाए एकदम से कढ़ाई एकदम चारो तरफ से साफ है इसमें घी चीनी और पानी एकदम परफेक्ट टेस्टी हलवा बनकर तयार हुआ एकदम खिला खिला हलवा और कलर डालने से इसका कलर और भी अच्छा आ गया है अब मैं थोड़ा सा नारियल डाल के इसकी गार्मिशिंग करूंगी फ्रेंट्स अगर आपको मेरी हलवे की रेष्पी पसंद आई हो तो प्लीज मेरे वीड को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू